हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि साइंस को एनसीईआरटी से पढ़ रहे हैं, तो क्लास सिक्स कंप्लीट हो चुका है। क्लास सेवेंथ की बुक के दो चैप्टर पढ़ गए हैं, आज तीसरा चैप्टर पढ़ेंगे ऊष्मा। अच्छा लेसन है, एक या दो प्रश्न इससे आपको जरूर मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एग्जाम की डेट जो है पंद्रह दिन आगे बढ़ गई है। आप लोगों को अपनी तैयारी में पंद्रह दिन का समय और मिल गया है। आपका एग्जाम एक दिसंबर को होना था, अब आपका पंद्रह दिसंबर को होगा, तो पंद्रह दिन आपको और ज़्यादा मिल गए हैं। तो इस पर मैंने वीडियो बनाया था कि आपका नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, उसमें जो एग्ज़ाम डेट है वह बदल दी गई है। एक दिसंबर की जगह अब पंद्रह दिसंबर को आपका एग्ज़ाम होगा। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो देखने के बाद यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कंप्लीट एनसीईआरटी आपको यहाँ पर पढ़ने के लिए मिलेगा क्लास सिक्स टू एट। इसके अलावा साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी मैं करवाती हूँ, तो प्रैक्टिस वाली वीडियो रात को नौ बजे आती है, तो आप लोग वो वीडियो भी देखिए, साथ में एनसीईआरटी भी पढ़िए। आप साइंस में यदि इतना पढ़ लेते हैं तो आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। साइंस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैं करवा चुकी हूँ, ऑफलाइन जितने भी पेपर हुए थे और कुछ ऑनलाइन वाले पेपर भी मैंने करवाए हैं। प्ले लिस्ट बनी हुई है, आपको वहाँ पर सभी वीडियो एक साथ मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ऊष्मा के बारे में जानेंगे। ये अच्छा लेसन है, इसमें थर्मामीटर के बारे में बताया गया है, डॉक्टरी थर्मामीटर और प्रयोगशाला थर्मामीटर, इनमें अंतर बताए गए हैं। इसके अलावा इसमें ऊष्मा स्थानांतरण की विधियों के बारे में बताया गया है। तो अच्छा लेसन है, आपको एक या दो प्रश्न इससे मिल जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लिखा है, आप जानते हैं कि ऊनी वस्त्र जांतव रेशों से बनाए जाते हैं। जांतव रेशे यानी जो जंतुओं से प्राप्त होते हैं, क्योंकि जो ऊनी वस्त्र हैं वह जंतुओं द्वारा ऊन जो होती है, जंतुओं के बालों से ऊन बनाई जाती है और फिर उन बालों से ही, उस ऊन से ही स्वेटर बनाया जाता है। यानी जो ऊनी वस्त्र होते हैं जांतव रेशों से बनते हैं। आप यह भी जानते हैं कि सूती वस्त्र पादप रेशों से बनाए जाते हैं। अब जो सूती वस्त्र होते हैं ये उन रेशों से बनाए जाते हैं जो पेड़ पौधों से प्राप्त होते हैं। आगे लिखा है, हम शीतकाल में ऊनी वस्त्र पहनते हैं जो हमें गर्म रखते हैं। जब मौसम गर्म होता है तब हम हल्के रंग के सूती वस्त्र पहनना पसंद करते हैं। ये हमें ठंडक का अनुभव कराते हैं। आप यह भी जानने के लिए अवश्य ही उत्सुक होंगे कि किसी विशेष ऋतु के लिए विशेष प्रकार के वस्त्र ही क्यों उपयुक्त होते हैं। तो जब गर्मी होती है तो हम लोग ऐसे वस्त्र पहनते हैं जो ठंडक प्रदान करें, हल्के रंग के हों और सूती वस्त्र पहनना पसंद करते हैं, और सर्दियों में ऊनी वस्त्र पहनना पसंद करते हैं। तो ये वस्तुओं, वस्त्रों में अंतर क्यों है?
तो यही अंतर जो है नीचे समझाया जा रहा है। आगे लिखा है, शीतकाल में आप घर के अंदर ठंड का अनुभव करते हैं, यदि आप बाहर धूप में जाएं तो गर्मी का अनुभव करते हैं। ग्रीष्म काल में तो आप घर के अंदर भी गर्मी का अनुभव करते हैं, यानी जब बहुत गर्मी होती है तो घर के अंदर भी गर्मी लगती है और बाहर तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है। आगे लिखा है, हम यह कैसे जान पाते हैं कि कोई वस्तु गर्म है अथवा ठंडी? हम कैसे पता लगाते हैं कि कोई वस्तु कितनी गर्म अथवा कितनी ठंडी है? तो यही इस अध्याय में बताया गया है। वस्तुओं का ठंडा और गर्म हम अपनी त्वचा से पता लगा लेते हैं। यदि एक पात्र में गर्म पानी रख दिया जाए, एक में ठंडा पानी रख दिया जाए, तो हम क्या करेंगे, उसमें हाथ डालकर पता कर लेते हैं कि किस में ठंडा पानी है और किस में गर्म पानी है। तो गर्म या ठंडा ये कैसे पता कर सकते हैं, यही इसमें बताया जा रहा है। लिखा है, अपने दैनिक जीवन में हम अनेक वस्तुओं के संपर्क में आते हैं। इनमें से कुछ गर्म है, कुछ ठंडी। चाय गर्म है, बर्फ ठंडी है। सारणी में सामान उपयोगी वस्तुओं की सूची दी गई है। इस सूची में कुछ और नाम जोड़िए। इन वस्तुओं को गर्म या ठंडी के रूप में चिन्हित कीजिए। अब यहाँ पर ये सारणी दी गई है और इसमें लिखा हुआ है कि कौन सी ठंडी है, कौन सी वस्तु गर्म है। आगे लिखा है, हम देखते हैं कुछ वस्तुएं ठंडी हैं जबकि कुछ गर्म हैं। आप यह भी जानते हैं कुछ वस्तुएं दूसरी वस्तुओं की अपेक्षा अधिक गर्म होती हैं जबकि कुछ दूसरी वस्तुओं की अपेक्षा अधिक ठंडी। हम कैसे ज्ञात करते हैं कि कोई वस्तु दूसरी वस्तु की अपेक्षा गर्म है? प्रायः हम इसका पता वस्तुओं को स्पर्श करके लगाते हैं, परंतु क्या हमारी स्पर्श इंद्रिय विश्वसनीय है? आइए ज्ञात करें। अब जो हमारी स्पर्श इंद्रियां होती हैं, ये ठंडा गर्म तो पता कर सकती हैं कि कोई वस्तु गर्म है या ठंडी है, लेकिन कोई वस्तु कितनी गर्म है और कितनी ठंडी है ये हाथों द्वारा पता नहीं लगाया जा सकता। तो इसके लिए हमें तापमापी की आवश्यकता पड़ती है, जिसे अब यहाँ पर क्रियाकलाप के माध्यम से समझाया जा रहा है कि हम पानी के ताप का अनुभव कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर पूछा गया है कि हमारी स्पर्श इंद्रियां विश्वसनीय है कि नहीं। तो स्पर्श इंद्रियां विश्वसनीय नहीं हो सकती। कभी-कभी हमें लगता है एक हाथ से यदि आप किसी पात्र को छुएंगे तो हो सकता है वो आपको ठंडा लगे, दूसरे हाथ से वही आपको कम ठंडा लगे, तो ये विश्वसनीय नहीं है। इसका निष्कर्ष यहाँ पर लिखा हुआ है। हम अपनी स्पर्श इंद्रियों पर विश्वास नहीं कर सकते, यह हमें कभी भी धोखा दे सकती हैं। तो तब हम ताप कैसे ज्ञात करते हैं? अब स्पर्श इंद्रियां गर्म या ठंडा तो बता सकती हैं, लेकिन कितनी गर्म है कितनी ठंडी है ये नहीं बता सकती। तो इसके लिए हमें तापमापी की आवश्यकता पड़ती है। ये क्रियाकलाप दिया गया है, ये पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। हमें जो पढ़ना है, जो इम्पोर्टेंट है वही पढ़ेंगे। आगे लिखा है, तब हम यह कैसे ज्ञात करते हैं कि कोई वस्तु वास्तव में कितनी गर्म है? किसी वस्तु की उष्णता की विश्वसनीय माप उसके ताप से की जाती है। ताप मापने के लिए उपयोग की जाने वाली युक्ति को तापमापी कहते हैं, यानी जिससे हम ताप मापते हैं वह तापमापी कहलाता है, यानी थर्मामीटर। आप लोगों ने देखा होगा जब कभी भी आपको फीवर आ जाता है तो आपका जो फीवर है वह तापमापी के द्वारा मापा जाता है। तापमापी भी दो प्रकार के होते हैं, एक डॉक्टरी तापमापी होता है यानी डॉक्टरी थर्मामीटर होता है और एक प्रयोगशाला थर्मामीटर होता है। तो इन दोनों के बारे में नीचे बताया गया है। पहले ताप मापन समझाया जा रहा है कि ताप मापन क्या होता है, चलिए इसको पढ़ लेते हैं। लिखा है, क्या आपने कोई तापमापी देखा है? याद कीजिए जब कभी आपको या आपके परिवार में किसी को बुखार चढ़ा था तो टेम्परेचर यानी ताप को थर्मामीटर से मापा गया था। जिस तापमापी से हम अपने शरीर के ताप को मापते हैं उसे डॉक्टरी थर्मामीटर कहते हैं। किसी थर्मामीटर को अपने हाथ में पकड़िए तथा इसका ध्यानपूर्वक परीक्षण कीजिए। यदि आपके पास थर्मामीटर नहीं है तो अपने मित्र के साथ सम्मिलित हो जाइए। डॉक्टरी थर्मामीटर चित्र में दर्शाए अनुसार दिखाई देता है। ये जो चित्र में दिखाई दे रहा है ये डॉक्टरी थर्मामीटर है। इस प्रकार का थर्मामीटर आप लोगों ने शायद ही देखा हो। ये इस तरीके के थर्मामीटर पहले आते थे, अभी भी हो सकता है किसी के घर में ऐसा थर्मामीटर हो। अब जो आते हैं वो डिजिटल थर्मामीटर जो होते हैं अब उस तरीके के आते हैं जिसमें एक सेल पड़ती है और उसमें आसानी से आप ताप देख सकते हैं। तो ये डॉक्टरी थर्मामीटर है, आप देख लीजिए, इसमें ये इस तरीके से नंबर लिखे रहते हैं। आगे लिखा है, डॉक्टरी थर्मामीटर में एक लंबी बारीक तथा एक समान व्यास की कांच की नली होती है। इसके एक सिरे पर एक बल्ब होता है, बल्ब में पारा भरा होता है। ये होता है बल्ब। बल्ब के बाहर नली में पारे की एक पतली चमकीली धारी देखी जा सकती है। यदि पारे की यह धारी आपको ना दिखाई दे, दे तो थर्मामीटर को थोड़ा सा घुमाइए जब तक कि आपको उसमें धारी ना दिखाई दे। थर्मामीटर पर आपको ताप मापने का एक मापक्रम भी दिखाई देगा। उपयोग किया जाने वाला यह मापक्रम सेल्सियस स्केल है जिसे सी द्वारा दर्शाते हैं, यानी जो इसमें ताप मापा जाता है वह सेल्सियस में मापा जाता है, यानी जो ताप मापने का मापक्रम है स्केल उसमें जो दिखाई देता है तो वह सेल्सियस स्केल है, इसे सी द्वारा दर्शाते हैं। आगे लिखा है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे फ़ारेनहाइट लिखा हुआ है, ऊपर सेल्सियस लिखा हुआ है, तो बूझो को दुविधा हो गई है। तो बूझो क्या कहता है कि बूझो दुविधा में है, चित्र में दर्शाए दो मापक्रमों में से वह किसे पढ़े। पहेली ने उसे बताया कि भारत में हमने सेल्सियस स्केल को अपनाया है और हमें इसी स्केल का उपयोग करना चाहिए। दूसरा मापक्रम फ़ारेनहाइट स्केल है जिसका परिसर चौरानवे से 108 डिग्री तक है। इसे पहले प्रयोग किया जाता था, तो अभी भी प्रयोग किया जाता है। हम लोग ताप को फ़ारेनहाइट में भी माप लेते हैं और सेल्सियस में भी माप लेते हैं। आगे लिखा है डॉक्टरी थर्मामीटर से हम 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक के ताप ही माप सकते हैं और यही महत्वपूर्ण है, यही आपको याद रखना है। अब ये जो प्रश्न पूछा जाएगा वो किस तरीके से पूछा जाएगा, आपको कथन दिए जाएंगे और आपको बताना होगा कि डॉक्टरी थर्मामीटर के बारे में कौन से कथन सही हैं। तो इसमें ये जो परसर वाला है ये आता है, यानी जो डॉक्टरी थर्मामीटर का जो परास है वह कितना होता है, तो वह 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस होता है, ये आपको याद रखना है। इतना ही ताप हम डॉक्टरी थर्मामीटर से माप सकते हैं, इससे ज़्यादा का नहीं माप सकते। अब लिखा है थर्मामीटर से ताप मापना, तो थर्मामीटर से ताप कैसे मापा जाता है ये बताया जा रहा है। तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं। आइए यह सीखें कि थर्मामीटर को कैसे पढ़ा जाता है। सबसे पहले इसके किन्हीं दो क्रमागत एक के बाद एक बड़े चिन्हों द्वारा निरूपित ताप के अंतर को नोट कीजिए। इन दोनों चिन्हों के बीच भागों की संख्या को नोट कीजिए। मान लीजिए दो बड़े चिन्हों के बीच एक डिग्री का अंतर है तथा इन चिन्हों के बीच पांच भाग हैं, तब एक छोटे भाग का मान एक बटे पाँच डिग्री सेल्सियस अर्थात दशमलव दो डिग्री सेल्सियस होगा। उपयोग करने से पहले थर्मामीटर को अच्छी तरह से धो लीजिए। धोने के लिए किसी पूतिरोधी यानी रोगाणुरोधक घोल का उपयोग करना सुरक्षित रहता है। अब इसे अपने हाथ में कसकर पकड़िए और कुछ झटके दीजिए। झटके देने से पारे का तल नीचे आ जाएगा। आगे लिखा है, सुनिश्चित कीजिए कि यह 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ गया है। अब थर्मामीटर के बल्ब को अपनी जीभ के नीचे रखिए। एक मिनट के पश्चात थर्मामीटर को बाहर निकालिए, उसका पाठ्यांक नोट कीजिए। यह आपके शरीर का ताप है। ताप को सदैव इसके मात्रक डिग्री सेल्सियस के साथ व्यक्त किया जाता है। आपने अपने शरीर का ताप कितना नोट किया, अब आप लोग नापिएगा और अपना ताप देखिएगा कि आपके शरीर का ताप कितना है। आगे लिखा है, मानव शरीर का सामान्य ताप सैंतीस डिग्री सेल्सियस है। ध्यान दीजिए कि ताप को इसके मात्रक के साथ व्यक्त किया जाता है।
अब सामान्य ताप बताया गया है सैंतीस डिग्री सेल्सियस। हो सकता है किसी किसी का सैंतीस से थोड़ा ज़्यादा हो या कम हो, बिल्कुल सभी का सैंतीस तो नहीं निकल सकता है। तो सामान्य ताप यहाँ पर बताया गया है सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अब ये तो डिग्री सेल्सियस में है। अब यदि प्रश्न में पूछ लिया जाए कि फ़ारेनहाइट में मनुष्य के शरीर का सामान्य ताप कितना होता है, तो अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट, ये आपको याद रखना है। दोनों बातें याद रखनी है, प्रश्न आपका गलत नहीं होना चाहिए, मेरा मकसद यही है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर डॉक्टरी थर्मामीटर के उपयोग की कुछ सावधानियां लिखी हुई हैं, तो चलिए इनको पढ़ लेते हैं। यहाँ पर भी कुछ सावधानियां बताई थी और यहाँ पर भी कुछ लिखी हुई हैं, चलिए पढ़ते हैं। लिखा है, थर्मामीटर को उपयोग से पहले और उपयोग के पश्चात धोना चाहिए। धोने के लिए किसी पूतिरोधी यानी एंटीसेप्टिक घोल का उपयोग अच्छा रहता है। सुनिश्चित कीजिए कि उपयोग से पहले पारे का तल 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे हो। थर्मामीटर को पढ़ते समय पारे का तल दृष्टि रेखा की सीध में होना चाहिए। थर्मामीटर का सावधानी पूर्वक उपयोग कीजिए। किसी कठोर वस्तु से टकराने पर यह टूट सकता है। थर्मामीटर का उपयोग करते समय इसे बल्ब से नहीं पकड़ना चाहिए, यानी जिस तरफ बल्ब लगा हुआ है उस तरफ आपको नहीं पकड़ना है। इस तरीके से पकड़ना है जिस तरीके से चित्र में दिखाया जा रहा है। यहाँ चेतावनी क्या लिखी हुई है? डॉक्टरी थर्मामीटर का उपयोग मानव शरीर का ताप मापने को छोड़कर किसी अन्य वस्तु का ताप मापने के लिए कभी मत कीजिए। थर्मामीटर को धूप अथवा आग के पास रखने से बचाइए, ऐसा करने से यह टूट सकता है। आगे क्या लिखा हुआ है? डॉक्टरी थर्मामीटर को केवल मानव शरीर का ताप मापने के लिए ही डिजाइन किया गया है। मानव शरीर का सामान्य ताप 35 डिग्री सेल्सियस से कम तथा 42 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होता। यही कारण है कि इस थर्मामीटर का परिसर 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस होता है और यही बात आपको याद रखनी है। तो, तो डॉक्टरी थर्मामीटर के बारे में बता दिया, इसका परिसर आपको याद रखना है, जो सावधानी बताई गई है वो याद रखनी है और इसे मानव शरीर के ताप मापने के लिए ही डिजाइन किया गया है, इसीलिए किसी और वस्तु का ताप इससे मत मापिएगा। अब लिखा है प्रयोगशाला थर्मामीटर यानी प्रयोगशाला तापमापी, चलिए इसके बारे में पढ़ लेते हैं। लिखा है हम अन्य वस्तुओं के ताप कैसे मापते हैं, इसके लिए अन्य तापमापी काम में लाते हैं। ऐसा ही एक तापमापी प्रयोगशाला तापमापी है। आपके अध्यापक इस तापमापी को आपको दिखाएंगे। तो ये प्रयोगशालाओं में होता है। आगे लिखा है इसे ध्यान से देखिए तथा इससे मापे जा सकने वाले अधिकतम तथा न्यूनतम ताप को नोट कीजिए।
प्रयोगशाला तापमापी का परिसर प्राय माइनस दस डिग्री सेल्सियस से एक सौ दस डिग्री सेल्सियस होता है और यही आपको याद रखना है। परिसर आपको याद रखना है, इससे प्रश्न बन जाता है। आगे लिखा है, जैसे आपने डॉक्टरी थर्मामीटर में किया था, ठीक उसी प्रकार इस तापमापी के भी सबसे छोटे भाग द्वारा दर्शाए जाने वाले ताप का मान ज्ञात कीजिए। तापमापी द्वारा दर्शाए गए ताप को ठीक ठीक पढ़ने के लिए आपको ताप के इस मान की आवश्यकता होगी। आगे लिखा है, विभिन्न प्रयोजनों के लिए विभिन्न प्रकार के तापमापी उपयोग किए जाते हैं। मौसम की रिपोर्ट में दिए गए अधिकतम तथा न्यूनतम तापों की जानकारी देने के लिए अधिकतम न्यूनतम तापमापी का उपयोग किया जाता है। अब यहाँ पर प्रयोगशाला थर्मामीटर को किस प्रकार उपयोग किया जाता है ये समझाया जा रहा है। तो चलिए इस क्रियाकलाप को पढ़ लेते हैं। लिखा है, किसी बीकर अथवा मग में नल का थोड़ा सा जल लीजिए, तापमापी को जल में इस प्रकार डुबोइए कि उसका बल्ब तो जल में डूबा रहे लेकिन वह बर्तन की तली अथवा दीवारों को स्पर्श ना करे, यानी बीच में आपको रखना है। तापमापी को जल में ऊर्ध्वाधर रखते हुए इसमें पारे के तल की गति को देखिए, तब तक प्रतीक्षा कीजिए जब तक कि नली में पारे का तल स्थिर ना हो। तापमापी का पाठ्यांक नोट कीजिए, यह इस समय जल का ताप है। तो इस तरीके से आप माप सकते हैं। आगे क्या लिखा हुआ है, प्रयोगशाला थर्मामीटर को उपयोग करने के लिए जो सावधानियां बताई गई हैं वह क्या हैं। प्रयोगशाला तापमापी का उपयोग करते समय डॉक्टरी थर्मामीटर का पाठ्यांक लिखते समय बरती जाने वाली सावधानियां, सभी सावधानियों के अतिरिक्त निम्नलिखित सावधानी भी बरती जानी चाहिए। क्या क्या है? तापमापी को ऊर्ध्वाधर रखना चाहिए, तिरछा नहीं। तापमापी का बल्ब चारों ओर से उस पदार्थ से घिरा होना चाहिए जिसका ताप मापना है। बल्ब बर्तन की दीवार से नहीं छूना चाहिए। तो ये कुछ और सावधानियां हैं। आगे लिखा है, अब बूझो के दिमाग में एक प्रश्न और आता है। क्या आता है कि क्या प्रयोगशाला थर्मामीटर से शरीर का ताप माप सकते हैं? तो क्या कह रहा है बूझो? बूझो को अब समझ में आ गया कि उच्च तापों को मापने के लिए डॉक्टरी थर्मामीटर का उपयोग नहीं करना चाहिए, लेकिन वह अब भी उलझन में है, क्या प्रयोगशाला तापमापी द्वारा उसके शरीर का ताप मापा जा सकता है? तो ये क्रियाकलाप के माध्यम से समझाया जा रहा है कि आखिर प्रयोगशाला थर्मामीटर के द्वारा हम शरीर का ताप क्यों नहीं माप सकते। तो चलिए पढ़ लेते हैं। लिखा है, किसी बीकर या मग में थोड़ा गर्म जल लीजिए, तापमापी के बल्ब को जल में डुबोइए, पारे के तल के स्थिर होने तक प्रतीक्षा कीजिए। जब पारे का तल स्थिर हो जाए तो ताप नोट कीजिए। अब तापमापी को जल से बाहर निकालिए, ध्यानपूर्वक देखिए कि अब क्या होता है। क्या आप देखते हैं कि जैसे ही तापमापी को जल से बाहर निकालते हैं पारे का तल गिरने लगता है। इसका अर्थ है कि किसी प्रयोगशाला ताप इसका अर्थ है कि किसी प्रयोगशाला तापमापी द्वारा ताप का पाठ्यांक तभी नोट करना चाहिए जब उसका बल्ब जल या उस वस्तु में रखा है जिसका ताप मापना है। यानी प्रयोगशाला थर्मामीटर द्वारा जब हम पाठ्यांक लेते हैं तब उसी समय ही लेते हैं जब थर्मामीटर उस वस्तु में या जल में उसका बल्ब उस वस्तु में या, या जल में रखा हो। और यदि बाहर निकाल लेते हैं तो पारे का तल क्या होता है, गिरने लगता है। आगे क्या लिखा है, स्मरण कीजिए कि अपने शरीर का ताप मापते समय आपको पाठ्यांक नोट करने के लिए थर्मामीटर को मुंह से बाहर निकालना पड़ता है। क्या तब आप प्रयोगशाला तापमापी को अपने शरीर का ताप मापने के लिए उपयोग कर सकते हैं? स्पष्ट है कि प्रयोगशाला तापमापी का उपयोग इस प्रयोजन के लिए सुविधाजनक नहीं है। डॉक्टरी थर्मामीटर को मुंह से बाहर निकाल लेने के निकाल लेने पर पारे का तल नीचे या ऊपर क्यों नहीं जाता? किसी डॉक्टरी थर्मामीटर का फिर से प्रेक्षण कीजिए, क्या आप बल्ब के पास कोई विभंग यानी किंक देखते हैं? तो ये अंतर होता है। आप क्या देखते हैं कि जो प्रयोगशाला थर्मामीटर है, यदि आप जल या उस वस्तु से बाहर निकाल लेते हैं तो उसका जो इसका अर्थ है कि किसी प्रयोगशाला तापमापी द्वारा ताप का पाठ्यांक तभी नोट करना चाहिए जब उसका बल्ब जल या उस वस्तु में रखा है जिसका ताप मापना है। अब डॉक्टरी थर्मामीटर में क्या करते हैं, जब हम अपने शरीर का ताप मापते हैं तो उसे मुंह से बाहर निकालते हैं, फिर उसका पाठ्यांक नोट करते हैं। जबकि प्रयोगशाला थर्मामीटर में क्या होता है, हमें पाठ्यांक तभी लेना होता है जिस वस्तु या जल का हम ताप माप रहे हैं और थर्मामीटर का जो बल्ब है उसके अंदर है, तो तभी पाठ्यांक लेना होता है। अब इनमें अंतर क्यों है? अब यदि प्रयोगशाला थर्मामीटर से शरीर का ताप मापेंगे तो उससे सही ताप नहीं माप पाएंगे, क्योंकि जैसे ही थर्मामीटर को मुंह से बाहर निकाला जाएगा उसका जो पारे का तल है वह गिरने लगेगा, तो सही ताप शरीर का पता नहीं चलेगा। तो इनमें अंतर है क्योंकि जो डॉक्टरी थर्मामीटर होता है उसमें एक विभंग होता है, एक किंक होता है, जो क्या करता है उस पारे के तल को नीचे गिरने से रोकता है। यानी जब थर्मामीटर को मुंह से बाहर निकालते हैं तो पारे का तल स्थिर बना रहता है, तो हम सही सही ताप को नोट कर पाते हैं। तो यही यहाँ पर लिखा हुआ है। लिखा है डॉक्टरी थर्मामीटर को मुंह से बाहर निकाल लेने पर पारे का तल ऊपर नीचे क्यों नहीं जाता। तो इसके लिए फिर से परीक्षण कर कर आपको देखना होगा कि इसमें बल्ब के पास कोई विभंग या किंक देखते हैं।
विभंग का क्या लाभ है? यह पारे के तल को अपने आप नीचे गिरने से रोकता है। तो ये जो विभंग होता है ये पारे के तल को अपने आप नीचे नहीं गिरने देता। जब हम इसे झटकते हैं, जब ऊपर बताया गया था कि जब हमें ताप मापना है तो हमें क्या करना होगा, थर्मामीटर को एक दो बार झटकना है ताकि जो पारा है वह सही स्थान पर आ जाए। तो ये ऊपर नीचे क्यों नहीं होता है, नीचे क्यों नहीं गिरता है पारा? क्योंकि इसमें विभंग होता है और यह अपने आप पारे को, पारे के तल को नीचे गिरने से रोकता है। तो यही आपको याद रखना है, ये अंतर है। अब यहाँ पर डिजिटल थर्मामीटर के बारे में बताया जा रहा है। लिखा है तापमापी में पारे के प्रयोग के विषय में अनेक चिंताएं हैं। पारा एक विषाक्त पदार्थ है, यदि तापमापी टूट जाए तो इसका निपटान अत्यंत कठिन है। आजकल अंकीय तापमापी यानी डिजिटल थर्मामीटर उपलब्ध हैं जिनमें पारे का उपयोग नहीं होता। तो आप देखेंगे कि ये जो कांच वाले थर्मामीटर हैं अब ये उपयोग में कम ही लाए जाते हैं। इस तरीके के थर्मामीटर आने लगे हैं जिनमें पारे का प्रयोग नहीं होता। ये डिजिटल थर्मामीटर हैं, इनमें आसानी से ताप मापा जाता है। अब लिखा है ऊष्मा स्थानांतरण। थर्मामीटर के बारे में आपको बता दिया। प्रयोगशाला थर्मामीटर का प्रयोग कैसे करना है, डॉक्टरी थर्मामीटर का प्रयोग कैसे करना है, दोनों के परिसर आपको याद रखने हैं। प्रश्न यदि पूछा जाएगा तो परिसर से ही पूछा जाता है। अब ऊष्मा स्थानांतरण के बारे में बताया जा रहा है कि ऊष्मा का स्थानांतरण क्या है, ऊष्मा स्थानांतरण की कितनी विधियां हैं, ये सब पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लिखा है संभवतः आपने देखा होगा जब किसी बर्तन को ज्वाला पर रखते हैं तो वह तप्त हो जाता है। इसका कारण है कि ऊष्मा ज्वाला से बर्तन की ओर चली जाती है। जब बर्तन को ज्वाला से हटा लेते हैं तो यह धीरे-धीरे ठंडा हो जाता है। यह ठंडा क्यों हो जाता है? ऊष्मा बर्तन से परिवेश की ओर स्थानांतरित हो जाती है। इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि दोनों स्थितियों में ऊष्मा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर प्रवाहित होती है। वास्तव में ऊष्मा सदैव गर्म वस्तु से अपेक्षाकृत ठंडी वस्तु की ओर प्रवाहित होती है। तो ये आपको याद रखना है, ऊष्मा जो है हमेशा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर प्रवाहित होती है। आगे लिखा है ऊष्मा किस प्रकार स्थानांतरित होती है, इसकी खोज करें। तो ऊष्मा स्थानांतरण की तीन विधियां हैं। आपको ये डिटेल में क्रियाकलाप पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो ऊष्मा स्थानांतरण की तीन विधियां हैं, चालन, विकिरण और संवहन। ये तीनों विधियां आपको याद रखनी है। यहाँ क्रियाकलाप के माध्यम से समझाया जा रहा है चालन को, विकिरण को, संवहन को। तो क्रियाकलाप हमें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, हमें बस चालन के चालन के बारे में जानना है कि चालन क्या है, विकिरण क्या है, संवहन क्या है। ये ऊष्मा स्थानांतरण की विधियां हैं। तो चलिए सबसे पहले चालन के बारे में जान लेते हैं। लिखा है, वह प्रक्रम जिसमें ऊष्मा किसी वस्तु के गर्म सिरे से ठंडे सिरे की ओर स्थानांतरित होती है, चालन कहलाता है। ठोसों में ऊष्मा प्रायः चालन के प्रक्रम द्वारा स्थानांतरित होती है। यही जानना आवश्यक है कि जो ठोस वस्तुएं होती हैं उसमें ऊष्मा का स्थानांतरण चालन द्वारा होता है। आगे लिखा है, क्या सभी पदार्थों में ऊष्मा का चालन आसानी से हो जाता है? आपने अवश्य देखा होगा कि खाना पकाने के लिए उपयोग किए जाने वाले धातु के बर्तन में प्लास्टिक या लकड़ी की हत्ती लगी होती है। क्या आप किसी तप्त बर्तन को हत्ती से पकड़कर बिना हाथ चलाए उठा सकते हैं? यानी कि जो बर्तन होते हैं उनमें प्लास्टिक की हत्ती इसीलिए लगाई जाती है कि वो गर्म ना हो और आप आसानी से उसे पकड़ सकें। तो इसीलिए कुछ वस्तुएं होती हैं जो कुचालक कही जाती हैं, कुछ सुचालक कही जाती हैं। तो कुचालक कौन सी होती हैं? जो अपने में से ऊष्मा का प्रवाह नहीं होने देती, जैसे प्लास्टिक है, रबर है, इनमें से ऊष्मा का प्रवाह नहीं होता है, तो इसीलिए हत्ते बनाने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। जबकि धातुएं जो होती हैं ऊष्मा की सुचालक होती हैं। तो ये यहाँ पर बताया जा रहा है, लिखा है जो पदार्थ अपने से होकर ऊष्मा को आसानी से जाने देते हैं उन्हें ऊष्मा का चालक कहते हैं। इनके उदाहरण हैं एल्युमिनियम, आयरन यानी लोहा, कॉपर। जो पदार्थ अपने से होकर ऊष्मा को आसानी से नहीं जाने देते उन्हें ऊष्मा का कुचालक कहते हैं। बस आपको अंतर याद रखना है, जो अपने में से ऊष्मा का प्रवाह होने देते हैं चालक कहलाते हैं, जो अपने में से ऊष्मा का प्रवाह नहीं होने देते कुचालक कहलाते हैं। कुचालक कौन कौन से होते हैं? प्लास्टिक है, लकड़ी है। कुचालकों को ऊष्मा रोधी भी कहते हैं। इतना और आपको याद रखना है, जो कुचालक होते हैं वह ऊष्मा रोधी भी कहलाते हैं। आगे लिखा है, जल तथा वायु ऊष्मा के कुचालक हैं, तब इन पदार्थों में ऊष्मा का स्थानांतरण कैसे होता है? अब जल और जो वायु है ये ऊष्मा के कुचालक हैं, तो स्थानांतरण की जो दो और विधियां बताई हैं तो उनके द्वारा इनमें ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। तो चलिए उनके बारे में पढ़ लेते हैं। तो जल और वायु में ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन द्वारा होता है। ये क्रियाकलाप के माध्यम से समझाया जा रहा है, तो हमें क्रियाकलाप पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, जो इम्पोर्टेंट है वही पढ़ेंगे। बस आपको इतना याद रखना है कि जल में ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन द्वारा होता है, वायु में ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन द्वारा होता है। अब इसको समझने के लिए ये छोटा सा क्रियाकलाप है, ये पढ़ लेते हैं। लिखा है, एक मोमबत्ती जलाइए, अपने एक हाथ को ज्वाला के ऊपर तथा दूसरे हाथ को ज्वाला के पार्श्व में रखिए। क्या आपके दोनों हाथ समान गर्मी का अनुभव करते हैं? यदि नहीं तो कौन सा हाथ अधिक गर्म अनुभव करता है और ऐसा क्यों? ध्यान दीजिए, ऊपर की ओर की वायु संवहन द्वारा गर्म होती है, इसलिए ज्वाला से ऊपर का हाथ गर्मी का अनुभव करता है। तथापि पार्श्व की वायु संवहन द्वारा गर्म नहीं होती, इसलिए यह वायु के लौ के ऊपर की वायु जैसी गर्म नहीं लगती। यानी कि ये वाला जो हाथ है ये कम गर्मी का अनुभव करेगा, ऊपर वाला हाथ गर्मी का अधिक अनुभव करेगा। अब यहाँ पर एक और घटना के बारे में लिखा हुआ है। लिखा है तटीय क्षेत्रों में रहने वाले लोग एक मनोरंजक परिघटना का अनुभव करते हैं। दिन के समय स्थल जल की अपेक्षा शीघ्र गर्म होता है। स्थल के ऊपर की वायु गर्म होकर ऊपर उठती है। इसका स्थान लेने के लिए समुद्र की ओर से ठंडी वायु स्थल की ओर बहती है। चक्र को पूरा करने के लिए स्थल की ओर से गर्म वायु समुद्र की ओर बह जाती है। समुद्र की ओर से आने वाली ठंडी ठंडी वायु को समुद्र समीर कहते हैं। समुद्र समीर की ठंडी वायु का लाभ उठाने के लिए तटीय क्षेत्रों के भवनों में खिड़कियां समुद्र की ओर बनाई जाती हैं। रात्रि में यह प्रक्रम ठीक विपरीत हो जाता है। समुद्र का जल स्थल की अपेक्षा धीमी गति से ठंडा होता है, इसलिए स्थल की ओर से ठंडी वायु समुद्र की ओर बहती है। यानी पहले क्या होता है, दिन में ठंडी वायु जो होती है समुद्र से स्थल की ओर जाती है और रात्रि में स्थल से समुद्र की ओर आती है। तो इस प्रकार से ये प्रक्रम चलता रहता है। आगे लिखा है यह थल समीर कहलाती है। ये आपको याद रखना है, जो स्थल से समुद्र की ओर बहती है वायु। आगे लिखा है जब हम धूप में खड़े होते हैं तो हम गर्माहट अनुभव करते हैं। सूर्य से हम तक ऊष्मा कैसे पहुंचती है? यह चालन अथवा संवहन द्वारा हम तक नहीं पहुंच सकती, क्योंकि इन दोनों प्रक्रमों में ऊष्मा स्थानांतरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। तो जो चालन है और संवहन है, इसमें माध्यम की आवश्यकता होती है। अब सूर्य की ऊष्मा हमारे पास कैसे पहुंचती है? तो यह पहुंचती है विकिरण द्वारा। ऊष्मा स्थानांतरण की तीन विधियां हैं जो मैंने आपको तीन बताई। पहली बताई चालन, जिसके द्वारा ठोसों में ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। दूसरी बताई संवहन, जिसके द्वारा जल और वायु में स्थानांतरण होता है ऊष्मा का। अब तीसरी है विकिरण, तो यही यहाँ पर लिखा हुआ है। क्योंकि पृथ्वी तथा सूर्य के बीच के अधिकांश स्थान में कोई माध्यम जैसे कि वायु नहीं है, अतः सूर्य से हम ऊष्मा सूर्य से हम तक ऊष्मा एक अन्य प्रक्रम द्वारा आती है, जिसे विकिरण कहते हैं। विकिरण द्वारा ऊष्मा के स्थानांतरण में किसी माध्यम जैसे वायु जल की आवश्यकता नहीं होती। माध्यम विद्यमान हो या ना हो, विकिरण द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है। जब हम किसी तापक यानी हीटर के सामने बैठते हैं तो हमें इसी प्रक्रम द्वारा ऊष्मा प्राप्त होती है। ज्वाला से हटाकर रखा कोई गर्म बर्तन ठंडा होते समय अपनी कुछ ऊष्मा को विकिरण द्वारा ही परिवेश को स्थानांतरित करता है। हमारा शरीर विकिरण द्वारा ही परिवेश को ऊष्मा देता है तथा उससे ऊष्मा ग्रहण करता है।
तो हमें सामान्य भाषा में सिर्फ इतना याद रखना है कि ऊष्मा स्थानांतरण की तीन विधियां हैं, चालन, संवहन, विकिरण। चालन और संवहन को माध्यम की आवश्यकता है, जबकि विकिरण को किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। सूर्य की जो ऊष्मा है हम तक विकिरण द्वारा ही पहुंचती है, बस आपको इतना याद रखना है। अब लिखा है सर्दियों तथा गर्मियों में हमारे पहनने के वस्त्रों के प्रकार, यानी हम अलग-अलग प्रकार के वस्त्र क्यों पहनते हैं, सर्दियों में अलग प्रकार के, गर्मियों में अलग प्रकार के। तो चलिए ये भी जान लेते हैं। लिखा है आप जानते हैं कि गर्मियों में हम हल्के रंग के वस्त्रों को वरीयता देते हैं तथा सर्दियों में हम गहरे रंग के कपड़े पहनना पसंद करते हैं। ऐसा क्यों है, आइए इसका पता लगाएं। अब इसके लिए एक क्रियाकलाप समझाया जा रहा है, तो हमें ये पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। मैं आप लोगों को बता दूं कि जो गहरे रंग होते हैं ये ऊष्मा को अवशोषित करते हैं, इसीलिए यदि आप गर्मियों में डार्क रंग के कपड़े पहन लेते हैं तो आपको अधिक गर्मी लगती है। और जो हल्के रंग होते हैं ये क्या करते हैं, ये ऊष्मा को परावर्तित कर देते हैं, अवशोषित नहीं करते, तो इसीलिए हल्के रंग के कपड़े पहनने से गर्मी नहीं लगती है। तो ये क्रियाकलाप के माध्यम से समझाया जा रहा है। ये दो बर्तन हैं, एक का जो पृष्ठ है वह काला है और दूसरे का सफ़ेद है। इन्हें धूप में रखना है तो किस बर्तन का पानी गर्म हो जाएगा, तो जो डार्क रंग का है ये बर्तन, ये काला वाला, इसका पानी गर्म हो जाएगा, जबकि ये जो बर्तन है इसका पानी गर्म नहीं होगा। तो यही यहाँ पर समझाया जा रहा है। आगे लिखा है गर्मियों में सफ़ेद रंग या हल्के रंग के वस्त्र तथा सर्दियों में गहरे रंग के वस्त्र पहनना अधिक आरामदायक क्यों प्रतीत होता है? गहरे रंग के पृष्ठ अपेक्षाकृत ऊष्मा अवशोषित करते हैं, इसलिए सर्दियों में गहरे रंग के वस्त्र पहनना हमें सुखद लगता है। हल्के रंग के कपड़े ऊष्मीय विकिरणों के अधिकांश भाग को परावर्तित कर देते हैं, इसलिए गर्मियों में हमें हल्के रंग के वस्त्र अधिक आरामदेह लगते हैं। आगे लिखा हुआ है सर्दियों में ऊनी वस्त्र हमें उष्ण बनाए रखते हैं। जो ऊनी वस्त्र होते हैं वो उष्ण बनाए रखते हैं। कैसे? सर्दियों में हम ऊनी वस्त्र पहनते हैं, ऊन ऊष्मारोधी है, इसके अतिरिक्त ऊन रेशों के बीच में वायु फंसी रहती है। यह वायु हमारे शरीर की ऊष्मा को ठंडे प्रवेश की ओर विकिरित होने से रोकती है, अतः हमें उष्णता का अनुभव होता है। मान लीजिए सर्दियों में आपको एक मोटे कंबल अथवा एक के ऊपर एक जुड़े दो पतले कंबलों में से किसी एक का चुनाव करके उपयोग करने की छूट दी जाए तो आप इनमें से किसे चुनेंगे? याद रखिए दो कंबलों के बीच में वायु की एक परत विद्यमान है, तो जो दो परतों वाला कंबल है उसे आप यदि प्रयोग करेंगे तो उसमें कम सर्दी का अनुभव होगा। यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, हम अपने घरों को ठंडा या गर्म रखने के लिए कोयला या लकड़ी जैसे ईंधन अथवा विद्युत का उपयोग करते हैं। क्या ऐसे भवन बनाना संभव है जिन पर बाहर की गर्मी या सर्दी का कोई प्रभाव ना पड़े? भवन की बाहरी दीवार को यदि ऐसा बनाया जाए कि उसके बीच में वायु की एक परत हो तो ऐसा संभव किया जा सकता है। ऐसा करने की एक विधि है कि भवन निर्माण में खोखली ईंटों का प्रयोग किया जाए, जो कि आजकल उपलब्ध हैं। तो यदि खोखली ईंटों का प्रयोग किया जाए तो भवन को, भवन के अंदर भी सर्दी या गर्मी को आने से रोका जा सकता है। तो आज का ये लेसन बहुत ही अच्छा था, जिसमें डॉक्टरी थर्मामीटर के बारे में जाना, उसका प्रयोग कैसे किया जाता है उसके बारे में, उसके परिसर के बारे में, फिर प्रयोगशाला थर्मामीटर के बारे में, उसका प्रयोग कैसे करना है, कौन-कौन सी सावधानियां बरती जानी है और उसके परिसर के बारे में जाना। उसके बाद ऊष्मा क्या है, ऊष्मा स्थानांतरण की कितनी विधियां हैं उसके बारे में जाना, और फिर हम अलग-अलग मौसम में अलग-अलग प्रकार के वस्त्र क्यों पहनते हैं इसके बारे में जाना। तो अच्छा लेसन था। कहीं पर भी आपको डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, और यदि आपने सभी वीडियो नहीं देखी हैं तो देख लीजिए, आपको इनसे बहुत लाभ मिलेगा, क्योंकि प्रश्न जो है एनसीईआरटी से ही बनते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और कहीं पर भी आपको डाउट हो, अभी तक मैंने जितने भी लेसन पढ़ाई हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।